शर्त लगा लो, पत्ता गोभी की सब्जी बनाने का एकदम नया तरीका पहले नहीं देखा होगा। सब्जी इतनी स्वादिष्ट बनेगी कि आप चिकन मटन खाना भी भूल जाएँगे। तो चलिए फिर बनाते हैं। नए तरीके से पत्ता गोभी की सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है मीडियम साइज़ का पत्ता गोभी। जी हाँ दोस्तों, आपको बहुत बड़े पत्ते वाला पत्ता गोभी नहीं लेना है, क्योंकि आज की recipe को हम थोड़ा अलग तरीके से बनाएँगे। तो यहाँ पर जो इसके पत्ते हैं, ये इस तरीके से हमें इनको निकाल लेना है। ऊपर के एक एक पत्ते मैंने निकाल करके फेंक दिए हैं और इस तरह से डंठल से जब आप इसमें ऐसे कट लगाएँगे तो ये बहुत ही ईजिली पूरा पूरा पत्ता आसानी से निकल आएगा। ये देखिए, इस तरह से हम सारे ही पत्ते निकाल लेंगे। जितने पत्तों की आप सब्जी बनाना चाहें, मैंने यहाँ पर पांच पत्ते निकाल लिए हैं। इनको हम रख देंगे साइड में और सबसे पहले हम इसके लिए एक मसाला तैयार करेंगे। तो एक मिक्सी के जार में एक बड़े साइज़ का प्याज, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, दो से तीन सूखी लाल मिर्च ऐसे तोड़ के डालेंगे। आप चाहें तो इसमें अपनी पसंद के खड़े मसाले डाल सकते हैं। दो लौंग डाली हमने और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और एक छोटा टुकड़ा जावित्री का डाला है। बस इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हमें इसे बढ़िया से पीस कर रेडी कर लेना है। अब ये हमारा जो मसाले का जो पेस्ट हमने तैयार किया है उसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। इसमें जाएगा आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और लगभग एक चम्मच धनिया पाउडर। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और चुटकी भर हींग डालेंगे। साथ ही साथ हम इसमें दो चम्मच बेसन ऐड करेंगे। तो छोटे चम्मच हो तो दो चम्मच डालिएगा, बड़ा चम्मच हो तो एक ही चम्मच डालिएगा, या फिर क्वांटिटी के हिसाब से आप एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हम बाइंडिंग के लिए बेसन का इस्तेमाल कर रहे हैं और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इसमें पानी डालने की ज़रूरत मुझे बिल्कुल भी नहीं लगी है और बढ़िया सा पेस्ट भी तैयार है। अब ये जो हमारे पत्ते हैं तो ऊपर का जो डंठल है वो बहुत मोटा होता है, तो इस तरह से थोड़ा सा काट करके इसे निकाल दीजिए, जिससे कि जब हम इसे फोल्ड करेंगे तो ये बहुत ही इजीली फोल्ड भी हो जाएगा। अब इस तरह से हम एक पत्ता ऐसे हाथ में लेंगे और इसमें लगभग एक से डेढ़ चम्मच के जितना ये मसाला डालेंगे। मसाला डाल करके हमें इसे हाथों से पूरे पत्ते में अच्छे से फैला देना है, बढ़िया से लगा देना है। ये जो मसाला है वो बहुत टेस्टी है, बहुत ही फ्लेवरफुल है। तो ये देखिए, इस तरह से हाथ से बढ़िया से लगा दीजिए। तो इसे रख देते साइड में और इसी तरीके से हम बाकी के सारे पत्ते भी रेडी कर लेंगे। मसाला जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में लगाइएगा, जिससे कि टेस्ट बढ़िया आएगा। तो ये जो फिलिंग है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है।
तो इसी तरह से हम सारे पत्ते रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर सभी पत्ते रेडी कर लिए हैं। अब हमने यहाँ पर एक टुकड़ा पनीर का लिया है और पनीर को ऐसे इसमें ग्रेट कर देंगे पत्तों के बीच में। पनीर डालना टोटली ऑप्शनल है, बट अगर आपके पास है तो आप डाल भी सकते हैं, टेस्ट बढ़ जाएगा और देखने में भी बढ़िया लग रहा है। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा पनीर हमने इसमें ग्रेट कर दिया है। तो मसाले में ही जो पनीर है वो बढ़िया से चिपक जाएगा। अब यहाँ पर एक पत्ते को हम लेंगे और डंठल की साइड से, जो मोटा साइड है ना, उस तरफ से हमें इस तरह से फोल्ड करना है। ये देखिए ऐसे फोल्ड करने के बाद ये चिपक जाएगा क्योंकि हमने इसमें बेसन डाला है, लेकिन फिर भी हम इसमें ऐसे टूथपिक लगा देंगे जिससे कि ये खुले नहीं, क्योंकि अभी जब बेसन सेट हो जाएगा तब फिर ये नहीं खुलेगा, बट अभी खुल सकता है। तो बस इस तरह से फोल्ड करिए और इसके बाद एक टूथपिक लगा दीजिए जिससे कि ये बढ़िया से सेट हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम सारे बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे ये पांचों रोल तैयार हैं। अब हम चलते हैं आगे की प्रोसेस में। तो एक पैन में डालेंगे लगभग दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा, एक एक करके हम ये जो पत्ते हैं ऐसे इसमें अरेंज कर देंगे। अगर आपके पास छोटे साइज़ का पत्ता गोभी हो तो और भी बढ़िया होगा, क्योंकि पत्ते थोड़े से बड़े निकलते हैं इसमें। और मैंने यहाँ पर पांचों ऐसे रख दिए हैं। अब हम इनको थोड़ी देर कुक करेंगे तो पत्ते बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। बस इन्हें घुमा घुमा के सभी तरफ से बढ़िया सा कलर आने तक फ्राई कर लेना है। इससे मसाला जो हमने इसके ऊपर लगा अंदर लगाया है वो भी अच्छे से सेट हो जाएगा बेसन। और ढक करके हम इसे लगभग दो मिनट तक धीमी आंच में पका लेंगे। तो ये देखिए, इन्हें घुमा घुमा के अच्छे से सेक लेना है। अब इस टाइम पे हमारा जो बेसन हमने इसके अंदर डाला था वो बढ़िया से सेट हो गया है। तो अब अगर आप टूथपिक को निकाल देते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पर मैं टूथपिक को निकाल दूँगी ताकि हम इसे अच्छे से अलटते पलटते हुए बढ़िया से भुनने दें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से सभी तरफ से बढ़िया सा गोल्डन स्पॉट आ गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक पत्ते को ऐसे निकाल लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना। अब इसी में हम थोड़ा सा तेल और डालेंगे, फिर डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा, थोड़ी सी हींग डाल देंगे और इसमें डाल देंगे हम एक बड़े साइज का एकदम फाइन चॉप किया हुआ प्याज। अब हम प्याज को हल्का गुलाबी होने तक भूनेंगे। फ्लेम को इस टाइम पे मीडियम रखना है।
जब प्याज भुन जाएगी, हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट और इसको भी अच्छे से भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं मसाला जो है वो अच्छे से भुन गया है। आँच को धीमा करेंगे, फिर आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। यही बेसिक मसाले डालने हैं आपको। और बस धीमी आंच में मसालों को 10 से 15 सेकंड तक भूनेंगे। इसके बाद हम ऐड कर देंगे टमाटर का पेस्ट। यहाँ पर मैंने दो टमाटर को मिक्सी में पीस लिया था, वो डाला है। आप चाहें तो टमाटरों को बारीक काट के भी डाल सकते हैं। तो जिस जार में हमने टमाटरों को पीसा था, उसी से डालकर हमने थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है। अब हमें इसकी अच्छे से भुनाई करनी है जब तक कि मसाले से तेल ना अलग होने लगे। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे मसाले से तेल अलग होने लगा है। हम इसमें एक छोटी चम्मच नमक डाल देंगे या फिर नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। ये देखिए मसाला कितने अच्छे से भुन गया है, कलर भी बहुत ही बढ़िया आया है। अब इस पॉइंट पे हमें इसमें ऐड कर देना है पानी। तो यहाँ पर लगभग मैं एक कप के जितना पानी डाल रही हूँ और बस अच्छे से मिक्स करेंगे और ग्रेवी में उबाल आने देंगे। जब उबाल आ जाएगा, ये जो पत्ते हैं थोड़े बड़े साइज़ के हैं तो हम इन्हें इस तरह से बीच से कट करके डालेंगे। आप चाहें तो पूरा पूरा डाल सकते हैं, बट अगर इस तरह से कट करके डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये देखिए बेसन इसके अंदर हमने जो स्टफिंग में लगाया था वो अच्छे से सेट हो चुका है, तो ये बिल्कुल भी नहीं खुलेंगे। तो यहाँ पर इसमें हम सारे इस तरह से डाल देंगे और फिर इन्हें हम ढक करके लगभग दो से तीन मिनट तक पका लेंगे मीडियम आंच में। ये देखिए ये अच्छे से पक चुका है, सब्जी हमारी रेडी है। पत्तों को हम एक बार फिर से ऐसे पलट देंगे और एक मिनट तक और पका लेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी एकदम नए तरीके की पत्ता गोभी की सब्जी बनकर तैयार है। आप एक बार इस तरीके से बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। recipe कैसी लगी मुझे फीडबैक में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।